तो आप देख रहे हैं Jammu Parivartan, मैं आपका दोस्त अजय सलाथिया। दोस्तों, इस समय मैं जिला सांबा चक बागला में उपस्थित हूँ। मेरे साथ यहाँ पर रिस्पेक्टेड S D M sir हैं और यहाँ के सरपंच हैं, यहाँ के एस एच ओ हैं और यहाँ के जितने भी निवासी हैं, गांव निवासी हैं, यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ के मौलवी साहब भी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। सर, आज के प्रोग्राम को देखकर आप क्या कहेंगे? इन छोटे छोटे बच्चों ने जो एक संदेश दिया है, इतना बढ़िया संदेश दिया है, शायद आपको इतनी बड़ी बड़ी रैलियों में भी वो संदेश नहीं मिला होगा।
देखिए, मैं इस मौके पर कहना चाहूँगा कि बच्चों ने हमें भी भावुक कर दिया और ये जो आज़ादी है, आज़ादी का असली मीनिंग ही यही है। आज़ादी हमें जिन कुर्बानियों के बाद मिली है और उस आज़ादी को कायम रखने के लिए भी जितनी कुर्बानियाँ हुई हैं, उस सब का एक अगर निचोड़ निकालें तो हमारी आपस की एकता। और जिस तरीके से बच्चों ने आज इस चीज़ को यहाँ पर इस ख़राब मौसम में भी इतनी खूबसूरती से पेश किया, हम भी भावुक हो गए और बहुत अच्छा लगा।
और जो मेरी पंचायत में जहाँ पे कोई भेदभाव की कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई हिंदू मुस्लिम, हमारा जहाँ पे सभी हिंदू मुस्लिम सिख भाई हम सब एक साथ रहते हैं। और इन बच्चों को जो आए आप लोगों ने देखा होगा कि बच्चों ने इस बारिश में भी तिरंगा लेकर, छोटे छोटे बच्चों ने तिरंगा लेकर लहराया और बड़ी मन में खुशी हुई। और मैं चाहता हूं कि इसी तरह पूरे हिंदुस्तान में और हर गांव-गांव में ये तिरंगा लहराया जाए।
दोस्तों, आखिर में मैं यही कहूँगा कि आज़ादी हमें कैसे मिली थी। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब भाई मिलकर ये संघर्ष लड़ा था, तब जाके हमें आज़ादी मिली थी। अगर आज ये कार्यक्रम इस प्रकार इतना बढ़िया कार्यक्रम हुआ है तो इसके पीछे यहाँ के जो मौलवी हैं उनका भी बहुत बड़ा योगदान है। हम उनसे भी कहेंगे, सर आज आपने एक बहुत बड़ा प्यारा संदेश दिया है।
सर शुक्रिया। मैं सरफराज अहमद कादरी, इमाम जामा मस्जिद चक बागला। हर साल पहले साल यहाँ पर हमारे एस एस पी उस वक्त थे शक्ति पाठक साहब, वो आए थे, फिर additional D C, additional S S P हमारे यहाँ पर आए। इस साल हमारे साथ एस डी एम साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं और साथ में एस एच ओ साहब हैं, सरपंच साहब हैं। ये जो मेरे मोहल्ले के लोग हैं, रशीद भाई हैं और सबके नाम नहीं ले पाऊँगा, पूरी एक हमारी टीम है, मोहल्ले के घर घर के सारे लोग जो हैं मिलकर ये प्रोग्राम करते हैं। मैं इस मौके पर गुजारिश करूँगा कि ये चीज़ कोई मामूली नहीं, उन शहीदों को हमने आज तक क्या पेश किया, पंद्रह अगस्त इस छुट्टी के दिन तक के लिए महदूद ना रखा जाए, बल्कि घर घर में हमारे आने वाली नस्लों को पता चले कि हमारे देश की आज़ादी के लिए कितने जानबाजों ने संघर्ष किए, कुर्बानियाँ दी, फांसियों के फंदे चूमे, कई कई साल तक जेलों में बंद रहे, लाशें लटकाई गईं। उन लोगों को हमें नहीं भूलना चाहिए और हमारी आने वाली नस्ल के बीच में हमें हुब्बुल वतनी के लिए, मुल्क की तरक्की के लिए बच्चे के हाथ में तिरंगा होगा तो वो इसकी अज़मतों को समझेगा। मैं चाहूँगा कि हमारी आने वाली नस्ल जो है वो अच्छी राह पर चले, हमारा मुल्क तरक्की करे और हमें मिलकर ये जश्न हर साल मनाने की रब तौफीक अता फरमाए। शुक्रिया।
और दोस्तों, आखिर में जो इन्होंने एक एस डी एम सर से रिक्वेस्ट की है स्कूल के बारे में, मैं सर से भी यही रिक्वेस्ट करूंगा कि सर, क्योंकि अगर बच्चा पढ़ा लिखा है, पढ़ता है तो उसे शिक्षा मिलती है, और ऐसे अगर होनहार बच्चे को के पास स्कूल नहीं होगा, अगर वो आगे जाके पढ़ते हैं तो ये इनमें कितनी काबिलियत है, ये क्या से क्या बन सकते हैं। सर, आप क्या कहेंगे इसके बारे में? अगर यहाँ पर जगह मिल जाती है स्कूल के लिए तो यहाँ स्कूल स्कूल मुहैया करवा सकते हैं?
जी जी, देखिए, गवर्नमेंट की तरफ से इस वक्त जो ट्राइबल वेलफेयर के लिए बहुत सारी स्कीमें हैं, उनमें स्कूल भी हैं, हॉस्टल्स हैं, मल्टीपर्पज़ जो बिल्डिंग्स होती हैं वो भी हैं। तो लैंड एक ऑब्वियसली रिक्वायरमेंट रहती है उसमें, तो हम देखते हैं, मैं अपने स्टाफ को भी यहाँ भेजूँगा तो उसके हिसाब से, और जैसा कि सरपंच साहब ने भी कहा है कि इनकी नज़र में भी कोई लैंड है, वो देख लेते हैं हम, अगर वो हो जाता है तो बहुत जल्दी इस पर काम शुरू हो जाएगा यहाँ पे।
दोस्तों, अब मिलेंगे हम आपको किसी और खबर में। फिलहाल मुझे दे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, जय डुग्गर।